नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव रिसर्च लेक्चर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, आज के इस सेशन में हम बात करेंगे Sahitya aur Mulya Mulya इस विषय पर। हम जानने की कोशिश करेंगे कि साहित्य और मूल्यों के बीच में क्या अंतर संबंध है, क्या संबंध है, जानेंगे आज इस विशेष व्याख्यान के माध्यम से। और इस विशेष व्याख्यान के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं doctor P C Tandon. Doctor P C Tandon professor हैं दिल्ली विश्वविद्यालय के Hindi विभाग में। तो आइए इनका स्वागत करते हैं और Sahitya aur Mulya इस विषय पर विस्तृत रूप से हम चर्चा करते हैं। डॉक्टर टंडन, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद। नमस्कार मित्रों, Sahitya aur Mulya इस विषय पर आज हम अपनी चर्चा को केंद्रित रखेंगे। और जैसा कि हम जानते हैं कि साहित्य शब्द से ही यह ज्ञात हो रहा है कि जो हित के साथ हमारे समक्ष प्रस्तुत होता है, जो हमारे हित के परिरक्षण के लिए तैयार किया जाता है, वह साहित्य है। यानी पाठकीय समुदाय की, जन समुदाय की हित रक्षा साहित्य के माध्यम से होती है। यही कारण है कि साहित्यकार जब साहित्य का सृजन करता है तो उसके सामने कुछ प्रयोजन भी रहते हैं। वो साहित्य क्यों लिख रहा है? कविता, कहानी, उपन्यास, नाटक, तमाम तरह की अन्य विधाएं, इनका जब वो लेखन करता है तो उसके सामने एक तो स्वांतः सुखाय सृजन का भाव भी रहता है, क्योंकि आत्मिक आनंद की अनुभूति होती है जब वह अपने अनुभव को, अपनी अनुभूति को पाठकीय समाज से बांटने का काम करता है, तो उसे सुखद अनुभव प्राप्त होता है। और उसे आत्मा के विस्तार से भी हम जोड़ते हैं, क्योंकि जो आत्मा अनुभूति है वह सृजक या साहित्यकार अपने पाठकों से बांटता है, तो एक तरह से उसका विरेचन भी होता है जो उसके मनोभाव हैं। लेकिन जनहित के लिए, लोकहित के लिए या आ, किसी विशिष्ट हित को केंद्र में रखकर साहित्य का सृजन जब हम करते हैं तो उसके प्रयोजन इस तरह से बदलते हैं। कहीं कहीं यश की, कीर्ति की प्राप्ति के लिए, ख्याति के लिए, कहीं कहीं स्वास्थ्य लाभ के लिए, ऐसा भी प्रयोजनों की जब चर्चा की गई है भारतीय और पाश्चात्य शास्त्र की दृष्टि से, तो यह भी कहा गया कि स्वास्थ्य लाभ के लिए हम तुलसी के हनुमान बाहुक की बात करते हैं या पद्माकर के गंगा लहरी की बात करते हैं तो वहाँ पर अपने निजी स्वार्थ निजी स्वास्थ्य को ठीक रखने की दृष्टि से या कामना से वह भी रचना का सृजन किया जाता है। लेकिन जब व्यापक समुदाय के लिए, पाठकीय राष्ट्रीय या वैश्विक समुदाय के लिए जब सृजन करते हुए रचनाकार अपने मनोमस्तिष्क में कुछ बातें रखता है तो स्वाभाविक है उनमें एक बड़ा कारण और तथ्य जो है वह मूल्य है। मूल्य जो व्यक्ति सापेक्ष भी हो सकते हैं, समाज सापेक्ष भी हो सकते हैं, संस्कृति सापेक्ष भी हो सकते हैं और मूल्यों के अनेक आयाम भी हैं। मूल्य वस्तुतः हमें जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं डूज एंड डोंट्स, क्या करें क्या न करें, इसकी शिक्षा देते हैं। और ये जो मूल्य हैं ये भारतीय संस्कृति के साथ अभिन्न रूप से जुड़े हुए हैं। भारतीय समुदाय के भिन्न भिन्न भाषा भाषी या भिन्न भिन्न राज्यों से जब हम साहित्य के संदर्भ में इसे जोड़कर देखते हैं तो हम देख सकते हैं कि उन मूल्यों का संबंध साहित्य और साहित्यकार के संदर्भ में इस रूप में होता है कि वह अपने पाठक वर्ग को, उस भाषा भाषी समुदाय को कुछ न कुछ ऐसे मॉरल एजुकेशन के लिए कुछ मूल्यवान दृष्टि से कुछ बिंदुओं को इस तरह से प्रकट करता है, रखता है कि समाज को एक दिशा मिले, एक दृष्टि मिले, औचित्य बोध उसके माध्यम से हो सके। और साहित्यकार अपने सुदीर्घ जीवनानुभवों से इन मूल्यों को साहित्य में पिरोता है और साहित्य के पाठक जब उसको पढ़ते हुए, श्रवण करते हुए आनंद लेते हैं तो उससे एक शिक्षा भी ग्रहण करते हैं। यह वस्तुतः साहित्य और मूल्य के साथ एक अंतर संबंध का बड़ा महत्वपूर्ण मुद्दा है, जिसको ध्यान में रखकर आज हम इस विषय में चर्चा करेंगे। तो मूल्य जो परिष्कृत करते हैं, सुसंस्कृत करते हैं, जो आदमी को मनुष्य बनने की ओर ले जाने का मार्ग प्रदर्शित करते हैं, क्योंकि आदमी में और इंसान में अंतर होता है, तो जो इंसान के दर्जे तक ले जाने में मदद करते हैं, जो हमें इंसानियत का पाठ पढ़ाते हैं, वो मूल्य हैं। और इसी प्रकार जो किसी भी समाज और राष्ट्र की संस्कृति को एक पुख्ता पहचान देते हैं, उसका निर्माण करते हैं, उसका विकास करते हैं, वो भी मूल्य कहलाते हैं। जो नागरिक को या देश के निवासी को एक सात्विक जीवन यापन की प्रेरणा देते हैं। कैसे हमें अपने जीवन को सात्विक बनाना है, आचरण की दृष्टि से, व्यवहार की दृष्टि से, तो वो भी महत्वपूर्ण है और वह भी मूल्यों के माध्यम से ही होता है। समाज को, परिवार को, फिर इसी तरह समुदाय को, राष्ट्र को अगर प्राण तत्व संजीवनी देने का काम कोई करते हैं, जिससे वह कालजयी बनता है, जिससे वह लब्ध प्रतिष्ठ बनता है, जिससे विश्व के सामने उसकी एक बड़ी महत्वपूर्ण छवि बनती है, वह मूल्य होते हैं। और जीवन में आस्था का संबल, आस्था का या या विश्वास का एक जो बिंदु, एक जो एक जो द्वीप प्रज्वलित होता है, वह मूल्यों के माध्यम से होता है। हताशा से, निराशा से निकाल के हमें जीवन में संघर्ष की प्रेरणा कैसे प्राप्त करनी है, यह भी मूल्यों से ही हम समझ सकते हैं। औचित्य बोध और विवेक संतुलन, यह भी मूल्यों से होता है। इसलिए जो मूल्य है वह साहित्य से निश्चित जुड़े रहते हैं। जो साहित्य मूल्यवान नहीं होता वह कालजयी नहीं हो सकता, उसकी पठनीयता नहीं हो पाती, उसका ग्राहक न के बराबर होता है, बल्कि वो अल्प आयु में ही उसकी, उस साहित्य की मृत्यु हो जाती है। <clears throat> इसलिए आंतरिक उन्नयन का काम, उत्थान और उत्कर्ष का काम, व्यक्ति, व्यक्तित्व, समाज, संस्कृति और राष्ट्र के उन्नयन का काम, यह मूल्यवान साहित्य ही करता है। इसलिए साहित्य संस्कृति को वहन करता है। जैसे भाषा के बारे में भी हम कहते हैं कि वह संस्कृति की वाहिका होती है। तो एक जो उदात्त तत्व है जीवन में, उस उदात्तता के भाव को जागृत करना, प्रतिष्ठित करना, प्रतिपादित करना, यह भी मूल्यों के माध्यम से ही संभव हो पाता है और साहित्यकार उस दिशा में बहुत महत्वपूर्ण काम करता है। इसलिए लोक कल्याण का या जनहित का, परहित का भाव जिस साहित्य से संचरित होता है वह मूल्यवान साहित्य होता है। और जो साहित्य ऐसे कार्य को करने में सक्षम या दक्ष नहीं होता, समर्थ नहीं होता, वह बहुत देर तक समाज में रह नहीं पाता। इसलिए ज्ञान, भक्ति और कर्म, यह क्या है? इच्छा, इच्छा शक्ति और कर्म क्या है, संकल्प क्या है, इनको जोड़ करके इच्छा, ज्ञान और कर्म, जिसकी चर्चा हमारे यहाँ साहित्य में, कामायनी में या अन्य ग्रंथों में अलग अलग तरह से की गई है। तो यह जो है, यह मूल्य है और ये मूल्य भारतीय संस्कृति की एक विलक्षण विरासत है, पहचान है। विश्व में इन मूल्यों का अत्यधिक सम्मान है। उसी को हमने भारतीय साहित्य के परिप्रेक्ष्य में, विशेष रूप से Hindi के परिप्रेक्ष्य में देखने का प्रयत्न किया। इसलिए जो मूल्य होते हैं, अगर मान लीजिए वो कितने प्रकार के मूल्य बहुत प्रकार के हैं। जैसे वैयक्तिक मूल्य, किसी एक व्यक्ति में कौन से मूल्य होने चाहिए जिनकी परिकल्पना हमारे यहाँ समाज में और शास्त्र में की गई है। तो पहले हम कहते हैं कि आत्मबल एक बहुत बड़ा मूल्य है। हमें अपनी एक जो संकल्प शक्ति है वह मजबूत होनी चाहिए। कुछ भी कार्य हम कर सकते हैं, यह आत्मबल, आत्मविश्वास हमारे पास होना चाहिए। अपने को कमजोर ना माने, स्वाभिमान हमारे पास होना चाहिए, क्योंकि अनर्गल से या अव्यावहारिक से या अवांछित से हम समझौता न करें और एक स्वाभिमान का भाव हमारे साथ जुड़ा रहे। निर्भीकता होनी चाहिए। अगर कोई गलत काम नहीं कर रहे तो फिर डर भी नहीं होगा। इसलिए डर हमें कहीं ना कहीं हमारी हीनता और कमजोरी की ओर इंगित करता है। आत्मनिर्भरता, क्योंकि आत्मनिर्भर होना भी बहुत ज़रूरी है। हम अपने पर भरोसा करके कुछ भी कर सकते हैं। अगर किसी दूसरे पर कोई कार्य छोड़ें और वह कार्य होगा कि नहीं होगा, यह तब तक ज्ञात नहीं होता जब तक उसका परिणाम सामने ना आ जाए। इसलिए आत्मनिर्भरता, इसी को हम बार बार कहते हैं कि सेल्फ डिपेंडेंस जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। संतोष, धैर्य, संकल्प, सहृदयता, ये भी सब वैयक्तिक मूल्य हैं। व्यक्तियों में, जिन जिन मनुष्यों में, जिन व्यक्तियों में ये सब गुण होते हैं वह श्रेष्ठ होता है, वह कुछ कुछ लोक से अलग दिखाई देता है। तो ऐसे वैयक्तिक मूल्यों को साहित्य में अलग अलग साहित्यकारों ने अलग अलग तरीके से पिरोया है, प्रस्तुत किया है, जो कि बहुत प्रेरक है, ज्ञानवर्धक है, रोचक है। अभी उनको कुछ उदाहरणों के साथ हम चर्चा करेंगे। कुछ नैतिक मूल्यों की बात भी शास्त्र में की गई है। जब हम नीति शास्त्र की बात करते हैं तो वहां कहा गया कि नैतिक मूल्य क्या है? कर्तव्य पालन, वो हमारा नैतिक मूल्य है। देश के प्रति, परिवार के प्रति, संतान के प्रति या समाज में अलग अलग उन वर्गों के प्रति जिनसे हमारा कोई रिश्ता, हमारा नाता बन रहा है, और असहायों के प्रति ऐसे कर्तव्य पालन की बात, ईमानदारी की बात, निष्ठा की बात, ये सब जो मूल्य हैं नैतिक मूल्य हैं। त्याग, बलिदान, परोपकार, सेवा, सदाचार, शिष्ट व्यवहार, सत्यनिष्ठा और व्यवस्था के प्रति समादृत भाव। क्योंकि जब कोई भी व्यक्ति व्यवस्था से जुड़ता है या कोई आ, सरकार व्यवस्था से जुड़ती है तो सरकार अगर व्यवस्था में है तो उसके उस व्यवस्था के निष्पादन में, उस कार्यों के निष्पादन में सम्मान का भाव हमें रखना चाहिए। तो ये सब नैतिक मूल्य हैं। हमें नैतिकता इन मूल्यों की ओर ले जाती है। ऐसे ही सामाजिक मूल्य भी हैं, जैसे सद्भावना, समभाव, हर वर्ग के प्रति, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, न जाति का भेद, न धर्म का भेद, न भाषा का भेद। तो एक सद्भावना, यह सामाजिक मूल्य है। सहानुभूति, सह अनुभूति, सुख में सुखी होना, दुख में दुखी होना। ये नहीं कि दूसरे के सुख को देखकर हम दुखी हो रहे हैं, ईर्ष्या कर रहे हैं, वो नहीं होना चाहिए। सहयोग की भावना और मानवीयता, मनुष्यता की भावना, ये जो ह्यूमैनिटी की फीलिंग है, यह भी सामाजिक मूल्य के साथ जुड़ती है। और जब इस तरह के मूल्य हमारे पास होते हैं तो समाज मूल्यवान बनता है, परिष्कृत बनता है और अनुकरणीय भी बनता है। राजनीतिक मूल्य भी हैं। राजनीति का मतलब केवल स्वार्थ सिद्धि नहीं है, अपने दल का हित केवल राजनीति नहीं है। राजनीति राष्ट्र प्रेम के मूल्य को हमारे सामने रखती है। किसी भी दल में है, हम पक्ष में हैं या विपक्ष में हैं, हम सत्ता में हैं या विरोधी गुट में हैं, लेकिन राष्ट्र सर्वोपरि है। इसलिए राष्ट्र प्रेम, स्वतंत्रता की रक्षा और अनुशासन का पालन और विजय का उल्लास। अगर राष्ट्र ने किसी भी संदर्भ में कहीं भी कोई विजयश्री हासिल की है तो यह उल्लास का भाव फिर समस्त राष्ट्रवासियों के मन में होना चाहिए। हमने, हमें अपने निजी स्वार्थों के कारण राष्ट्र के हितों की अनदेखी नहीं करनी चाहिए। यह राजनीतिक मूल्य हमें इसकी शिक्षा देते हैं। इसी प्रकार धार्मिक मूल्यों की बात भी शास्त्र में की गई। ईश्वर के प्रति, उस अलौकिक शक्ति के प्रति एक भक्ति भाव, एक समर्पण का भाव, वह एक सुप्रीम पावर है जो सृष्टि का संचालन कर रही है। तो उसके प्रति भक्ति भाव, उसके नाम का स्मरण, उसके कीर्तन, प्रार्थना आदि, जिसको नवधा भक्ति के से जोड़कर हमारे यहाँ शास्त्र में वर्णित किया गया। तो धर्म क्या है? आचरण से जोड़कर, व्यवहार से जोड़कर, उनको मूल्यों से जोड़कर व्याख्यायित करने की बात की गई। एक पिता का धर्म, एक पुत्र का धर्म, एक पति का धर्म, एक राजा का धर्म, एक राजनीतिज्ञ का धर्म, एक शिक्षक का धर्म, एक डॉक्टर का धर्म। तो ये जो हैं, ये इस तरह के मूल्यों की चर्चा भी की गई आचरण से जोड़कर।
फिर बौद्धिक मूल्यों की बात की गई, जो जिसका संबंध बुद्धि से है, मनीषा से है, उसमें कल्पना है, जिज्ञासा है, विवेचना शक्ति है, तटस्थ मूल्यांकन है, वैज्ञानिक चिंतन है और मनन है, रचना धर्मिता, क्रिएटिविटी, यह भी बौद्धिक मूल्य है। अगर इन मूल्यों के साथ हम बौद्धिक साहित्य को देखें, इन, इनके साथ जोड़ कर देखें या उनमें इनकी तलाश करें, तो हमें ज्ञात होगा कि वास्तव में वह कितना प्रेरक है, कितना मार्गदर्शक है और कितना उपयोगी भी है समाज के लिए। इसी तरह सौंदर्यपरक मूल्यों की चर्चा भी की गई है, जैसे संवेदनशीलता, जैसे कला प्रेम या कला प्रियता या प्रकृति प्रेम या मानव प्रेम, मनुष्य प्रेम, ये सब मूल्य हैं जिनको शास्त्र ने मूल्यों के विभिन्न आयामों को, क्षेत्रों को, संदर्भों को केंद्र में रखकर इनकी विस्तार से चर्चा की है। ये बहुत बड़ा विषय है, अलग से इस पर विस्तार से चर्चा की जा सकती है। अब जब हम Sahitya aur Mulya के अंतर संबंध पर दृष्टि डालते हैं तो मित्रों हमारे समक्ष ये बात बड़ी स्पष्ट रूप में प्रस्तुत होती है कि साहित्य हमें जीने की कला सिखाता है, साहित्य हमें जीवन दृष्टि भी देता है, साहित्य हमें हमारे बीते हुए कल, वर्तमान और आने वाले कल, इसके लिए तैयार रहने की प्रेरणा देता है। यानी हम कौन थे इस पर भी विचार करने का भाव, हम क्या हैं इस पर भी विचार करने का भाव, और क्या होंगे इसकी भी परिकल्पना साहित्य के माध्यम से होती है। क्योंकि साहित्यकार बहुत दूर तक देखता है, कालजयी रचनाकार वह होता है जो अपने समय से आगे निकलकर अपनी धरातल से ऊपर उठकर काम करता है। तो जो बाजारवादी संस्कृति है जिसमें उपभोग मुख्य रूप से उत्पादन को कैसे कंज्यूमर तक, कैसे ग्राहक तक, कैसे उपभोक्ता तक खपाया जाए, इस तरह की भावना की जो संस्कृति है जिसमें बाजार केंद्र में है, जिसमें पैसा केंद्र में है और पैसे से ही सब चीज़ों को देखने की कला होती है, उस युग में, उस समाज में, उस मानसिकता में जीने के सूत्र हमें साहित्य देता है। क्योंकि साहित्य हमारी संवेदनाओं को जीवित रखता है, साहित्य हमें पाषाण होने से बचाता है। इसलिए साहित्य जो है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और साहित्यकार समाज का मार्गदर्शक होता है, राष्ट्र का मार्गदर्शक होता है। इसलिए वही साहित्यकार यशस्वी होते हैं जो कुछ मूल्यवान साहित्य हमें देकर जाते हैं। तो स्पंदन बनाए रखने का काम, संवेदना को जीवित रखने का काम साहित्य और साहित्यकार करता है। हम जानते हैं कि एक वैज्ञानिक सी भागदौड़, एक टेक्निकल, एक मैकेनिकल सा जीवन हमारा बाजारवादी संस्कृति में हो जाता है। तो साहित्य ऐसे में हमें राग द्वेष से ऊपर हटने की, उठने की बात करता है। साहित्य हमें तटस्थता से मूल्यांकन करते हुए, औचित्य बोध कराते हुए, सही को ग्राह्य बनाने और गलत को त्याग करने की भावना से जोड़ने का काम भी करता है। इस तरह हम देख सकते हैं कि साहित्य का और मूल्यों का, क्योंकि जब हम वैल्यू एजुकेशन की बात करते हैं तो वैल्यू एजुकेशन हर अनुशासन में हो सकती है, केवल साहित्य में ही नहीं हो सकती, वह विज्ञान में भी हो सकती है, वह ज्ञान में भी हो सकती है, तकनीक प्रौद्योगिकी में भी हो सकती है, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी हो सकती है, इंजीनियरिंग में भी हो सकती है। लेकिन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका वैल्यू एजुकेशन की वह भाषा और साहित्य के माध्यम से होती है। इसलिए समस्त भारतीय भाषाओं में, विदेशी भाषाओं में हम इस तरह के मॉरल लिटरेचर को, ऐसे मूल्यवान साहित्य को हम देख पाते हैं। तो साहित्य का और मूल्यों का जो रिश्ता है वह बिल्कुल अभिन्न संबंध है। इसलिए हम देख सकते हैं कि जैसे हमारे समाज में परंपरा से एक बात, एक भाव हमें विरासत में मिलता रहा है कि यह जो जीवन है यह क्षण भंगुर है, यह स्थायी नहीं है, यह हमेशा नहीं रहेगा। अगर ये बोध हमें रहे कि यह हमेशा नहीं रहेगा तो फिर हम जो अनर्गल और अवांछित कृत्य करते हैं या कर बैठते हैं, हम जो कामनाएँ और आकांक्षाएँ करते और कर बैठते हैं, उस उससे हम बचेंगे। हमें लगेगा कि हम किसके लिए फिर करें, लेकिन इसका यह भी अर्थ नहीं कि यह अकर्मण्यता की ओर ले जाए। इसलिए इस क्षणभंगुरता को, या जिसको हम कहते हैं कि डेथ is eternal, मृत्यु अवश्यम भावी है, यह बोध सामने रहना चाहिए। तो वह ऐसा भाव रहने से व्यक्ति गलत कामों से या असामाजिक कार्यों से बच पाता है। वह उसे बार बार याद कराता है, उसे चेताता रहता है यह भाव। इसी बात को संत कबीर ने बहुत अच्छे ढंग से कहा, माली आवत देखकर कलियाँ करें पुकार, फूली फूली चुन लई कलई हमारी बार। ये जो माली है यह काल का प्रतीक है। यह जब आता है तो कलियाँ आपस में बात करती हैं, क्योंकि माली आज फूल, खिले हुए फूल तोड़ तोड़ कर ले जा रहा है। तो कलियाँ कह रही हैं कि आज ये खिले हुए फूल ले जा रहा है, कल हमारा नंबर भी, हमारी बारी भी आएगी। इसका मतलब है कि ये जो काल बोध है कबीर का, वह ये बताते हैं कि काल को, समय को हमेशा याद रखिए। जो समय आज है वो कल होगा कि नहीं होगा नहीं पता। और मृत्यु अवश्यंभावी है, जो जिसका समय पूरा हो गया है, उसको जाना है और जाना सबको है। तो अगर हमारा भी समय पूरा होगा तो हमें भी जाना होगा। इसलिए हमें ये ध्यान रखना है कि हम जिस सृष्टि में, जिस समाज में, जिस मनुष्य की बनाई हुई जीवन धारा में जुड़े हुए हैं, उसके प्रति जो भी समादृत भाव है वो हम कर सकें। समाज के हित के लिए, जन के हित के लिए हम जो कुछ कर सकते हैं वो करें, क्योंकि ये बहुत छोटा जीवन है, ये कम जीवन है, ये रहेगा नहीं। इसलिए इससे जितना बेहतर हो सके वो हम करें। ये बात हमारे यहाँ नीतिशास्त्र में बार बार कही गई, आए हैं सो जाएंगे, राजा रंक फकीर। न राजा रहा, न रंक रहा, न फकीर रहा, जाना सबको है। इसलिए बेहतर है कि हम औचित्य का बोध करते हुए कार्यों को सही ढंग से निष्पादित करते चलें। लेकिन मानव स्वभाव है, सामाजिकता है, मायावी एक तरह से चक्र है जिसमें हम फंसे हुए हैं, इसलिए धन लिप्सा भी होती है, इसलिए राग द्वेष भी होता है, इसलिए ईर्ष्या भी होती है, इसलिए दूसरों के सुख से पीड़ा भी होने लगती है। इसी बात को बार बार यह कहा गया और यह भी कहा कि देखो ये जो मनुष्य योनि है ये बड़ी चुनौतियों से, बड़ी कठिनाइयों से, बड़ी लंबी सुदीर्घ यात्रा से चौरासी लाख योनियों के बाद इस योनि को प्राप्त करते हैं मनुष्य, इसलिए इसका आदर भाव भी होना चाहिए। और हम क्यों ना समय समय पर मृत्यु को यानी काल को और ईश्वर को यानी उस अलौकिक शक्ति को हमेशा याद रखें तो हमें ये पीड़ा नहीं होगी। इसी बात को मध्यकाल के एक बड़े उत्तर मध्यकाल के कवि हैं बिहारी, उन्होंने लिखा, जम करी मोह तरि हरि पर्यो। जम करी मोह परि मोह तरि हरि पर्यो, यानी यमराज रूपी हाथी के मुख के नीचे हे मनुष्य तू पड़ा हुआ है। ये जो यमराज रूपी हाथी है यह मुंह खोले हुए तैयार खड़ा है और हम उसके मुख के नीचे 24 घंटे रहते हैं। जब कभी भी अवसर आएगा, मौका आएगा, वो हमें ग्रस लेगा। तो जम करी मुंह तरि हरि पर्यो, इह धरि हरि चित लाओ। इस बात को हमेशा सर्वदा अपने चित्त में धारण करो कि यमराज रूपी हाथी मुंह खोले हुए हमारे ऊपर खड़ा हुआ है। इसलिए विषय तृषा परिहरि अजो। नैतिक शिक्षा क्या है, मूल्य शिक्षा क्या है कि ये जो विषय वासना है, ये जो मोह माया है, ये जो तृष्णा है, इसको अभी तत्काल, जिसको कबीर कहते हैं काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, इसको अभी त्याग दो। विषय तृषा परिहरि अजो नर हरि के गुण गाओ। नर हरि, भगवान नरहरि के गुण गाओ। अब कितनी माने सूझबूझ के साथ बिहारी ने इस शब्द का प्रयोग किया। नर हरि कौन है? जो सिंह का आधा नर और आधा सिंह, हरि माने सिंह, आधा नर और आधा सिंह, उसके मिश्रित रूप को आ, आ, का अवतार लेकर आते हैं। भक्त प्रहलाद के संदर्भ में ये कथा आती भी है। इसलिए नरहरि का रूप धारण कर कर, क्योंकि हिरण्यकश्यप के वध के लिए भगवान कृष्ण को यह रूप धारण करना पड़ा, न नर मारेगा न पुरुष मारे, न जानवर मारेगा। तो नर और जानवर दोनों को मिलाकर भगवान ने एक नया रूप लिया। न अस्त्र से न शस्त्र से, तो नाखूनों से संहार किया, न घर में न बाहर में, तो दहलीज में संहार किया। तो ईश्वर ने उसका भी रास्ता निकाला। तो ये कहता है कि हाथी रूपी यमराज से अगर बचना है तो शेर रूपी भगवान की, ईश्वर की आराधना करो, उसकी उसकी भक्ति करो, ताकि तुम इन तमाम आपदाओं से, ऐहिक दैहिक भौतिक तापों से बचे रहो। तो शिक्षा देते हुए कवियों ने इन नैतिक मूल्यों की जो प्रतिष्ठा कविता में की है वह वास्तव में बहुत प्रेरक है, हम देख सकते हैं। माया जो है <clears throat> वह हमें बांधती है और ईश्वर क्योंकि मायापति है, इसलिए ये सारी सृष्टि, ये सारी माया उसी की बनाई हुई है। इसलिए ये परित्याग नहीं, इसका परि, इसको परित्यक्त नहीं करना है, लेकिन इसमें रहकर भी इससे ऊपर रहना है। कमल की तरह हमें कीचड़ में होकर भी कीचड़ से ऊपर रहना है। तो अगर हम माया में निमग्न हो जाएंगे, डूब जाएंगे, तो शायद इसी में डूब जाएंगे। इसलिए बार बार कवियों ने कहा, और यह भी कहा कि वो जो अलौकिक शक्ति है, वह जो दिव्य शक्ति है, उसने नर भी, नर मनुष्य को भी बनाया, सुर भी बनाए, असुर भी बनाए, मनुष्य भी बनाया, माया भी बनाई। लेकिन ये हमें अपने विवेक से तय करना होगा कि हम आ, किसका ग्रहण करें और किसको त्यागें। इसी बात को चंडी चरित में गुरु गोबिंद सिंह ने बहुत सुंदर ढंग से व्यक्त किया। आदि अपार अलेख अनंत अकाल अभेख अलख अनासा। ईश्वर के क्या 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 वैशिष्ट्य हैं? आदि अपार अलेख अनंत अकाल अभेख अलख अनासा, कैशव शक्ति दये श्रुतिचार रजोतम सत तिहु पुरवासा, धोस निशा शशि सूर के दीप सुसृष्टि रची पंच तत्व प्रकाशा। और अंत में क्या कहते हैं? बैर बढ़ाई लड़ाई सुरासुर, आपो ही देखत बैठ तमाशा। सुर और असुर ये तो इस सृष्टि में बनाने वाले ईश्वर हैं, लेकिन दोनों में, सुरों में और असुरों में, सुराव्रत, सुर वृत्ति और असुर वृत्ति, इनमें संघर्ष होता है और विजय जो है वो सुर वृत्ति की होती है। इसलिए ईश्वर ने तो सबको बनाया और वह देख रहा है, इसलिए क्या उचित है और क्या अनुचित है, क्या ग्रहण करना है, क्या त्याग करना है, यह विवेक हमें अपने मन में, अपने हृदय में खुद जागृत करना होता है। साहित्य इसी की शिक्षा हमें देता है। तो कवियों ने, उपन्यासकारों ने, कहानीकारों ने, नाट, नाटक लिखने वाले जो रचनाकार हैं, उन्होंने अलग अलग प्रकार की विधाओं के माध्यम से हमारे समक्ष मूल्यों की प्रतिष्ठा करते हुए साहित्य से उसका रिश्ता जोड़कर साहित्य की विचार श्रृंखला में उन्हें पिरोकर हमारे सामने बहुत सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया है। तो मित्रों, हम देख सकते हैं कि साहित्य और मूल्य इनका रिश्ता बड़ा गहरा है, बड़ा अभिन्न है और निश्चित रूप से साहित्य सहज पद्धति से मूल्यों की प्रतिष्ठा पाठकीय समुदाय के मनोमस्तिष्क में कर देते हैं। साहित्यकार इस दृष्टि से वास्तव में सृष्टा होता है और दृष्टा होता है। हम उस साहित्य की हमेशा से समादृत भाव से प्रतीक्षा करते हैं, उसका स्वागत करते हैं जो मूल्यों की प्रतिष्ठा समाज में करता है। तो इसको, इस विषय को हम यहाँ अल्प विराम देते हैं और इसको फिर आगे हम जारी रखेंगे। आज के लिए यहीं पर विश्राम लेते हैं। धन्यवाद, नमस्कार। नमस्कार। Sahitya aur Mulya, इनके अंतर संबंध पर हम विचार कर रहे हैं और जैसा कि हम जानते हैं कि साहित्य का मूल्यों से जो रिश्ता है वह वास्तव में एक समाज को, पाठकीय समुदाय को जीवन की दिशा दिखाने का रिश्ता है। यानी वह साहित्य जो मूल्यों की या तो पुनर्प्रतिष्ठा करता है या उनकी पुनर्व्याख्या करता है, समाज और संदर्भ सापेक्ष अर्थों में उन्हें व्याख्यायित करता है, वह साहित्य बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। साहित्यकार पारंपरिक मूल्यों को, जो हमारे धरोहर हैं मूल्य, उनको समकालीन स्थितियों से, समकालीन परिस्थितियों और पात्रों से जोड़कर भी व्याख्यायित करता है। तो हम यह देख सकते हैं कि वही साहित्य महत्वपूर्ण माना जाता है जो पाठकीय समुदाय को आदर्श मूल्यों से जोड़ने का काम करता है। ऐसा हमारे यहाँ प्राचीन साहित्य में, मध्यकालीन साहित्य में, संस्कृत साहित्य में, आधुनिक साहित्य में भी, आज भी जो साहित्य लिखा जा रहा है उसमें सीधे या प्रकारांतर से किसी न किसी मूल्य की प्रतिष्ठा की चिंता दिखाई देती है। भले ही पर्यावरण की दृष्टि से हो, भले ही समानता की दृष्टि से हो, भले ही शोषण के विरुद्ध आवाज उठाने की दृष्टि से हो, तो कुछ न कुछ, कोई ना कोई मूल्य रचनाकार के मन में रहते हैं। जैसे सभ्यता तो बदलती है लेकिन संस्कृति नहीं बदलती। संस्कृति जो होती है वह स्थायी भाव के साथ सृष्टि हमारे राष्ट्र के साथ जुड़ी रहती है। हमारे जो संस्कार हैं, हमारे जो पारंपरिक मूल्य हैं, प्राचीन मूल्य हैं, वह उनकी व्याख्या बदल जाती है, उनका इंटरप्रिटेशन बदल जाता है, लेकिन वह मूल्य आज भी उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने वो सांस्कृतिक दृष्टि से रहे हैं। हम कभी-कभी ऐसा समाज में देखते हैं कि कहा जाता है कि सज्जन व्यक्ति भारतीय संस्कृति में बहुत प्रशंसनीय माने जाते रहे, बहुत सीधा, सरल, सज्जन व्यक्ति है, तो यह उसका गुण है, ऐसा हमारे समाज में रहा है। लेकिन वर्तमान संदर्भों में जहाँ पैसा, बाजार और बाजारवादी संस्कृति केंद्र में आ गई है, वहाँ पर यह सज्जनता, यह भलमनसियत, यह नेकी, इसको हे दृष्टि से देखा जाने लगा। इसका यह अर्थ नहीं कि वह सज्जनता का मूल्य समाप्त हो गया। सज्जनता, भलमनसियत या नेकी, वह मूल्य तब भी था, आज भी है और आगे भी रहेगा। अब उसके अनुपालक उसे स्वीकार कर रहे हैं कि नहीं, उसकी व्याख्या किस तरह से की जा रही है, यह एक अलग प्रश्न हो सकता है। लेकिन मूल्य जो हैं वो हमारे समाज में एक आधारशिला का काम करते हैं, मजबूत बुनियाद बनाने का काम करते हैं। इसलिए भारतीय समाज उन मूल्यों की मजबूती के ऊपर खड़ा हुआ समाज है। हमारे संतों ने, हमारे कवियों ने इसको अलग-अलग तरह से व्याख्यायित किया भी है। जैसे कबीर कहते हैं कि यह जो सृष्टि है इसमें जो भौतिक चक्षु हैं, जो मायावी चक्षु हैं, वो वस्तुतः वास्तविक स्थिति को नहीं देख पाते हैं। इसलिए जो दिखाई देता है वह सत्य हो ये जरूरी नहीं है, और जो सत्य है वह प्रकट हो जाए ये भी जरूरी नहीं है। इसीलिए वो कहते हैं कि जो सामाजिक जीव है वह तो कभी-कभी उस तरह का आचरण करता है जो बहुत हास्यास्पद भी होता है। चलती को गाड़ी कहें, चले दूध को खोया, रंगी को नारंगी कहें, देख कबीरा रोया। कबीर कह रहे हैं कि जो, जो, जो चीज़ चल रही है उसे कह रहे हैं गाड़ दी, चलती को गाड़ी कहें, चले दूध को खोया। आग पर रखकर दूध को खूब चलाएं तो चलाने पर उसका जो सार है वो प्राप्त होता है, लेकिन उसको सामान्यतः हम खोया कहते हैं। और जो रंगीन है, कलर्ड है, संतरा, उसको हम नारंगी कहते हैं। तो कबीर इस इन सब मुद्दों पर जब चर्चा करते हैं तो वो सामाजिकता की अल्पज्ञता का, अल्प ज्ञान का और मायावी चक्षुओं से देखने का जो मामला है उस पर वो चर्चा करते हुए उस स्थिति को बड़ी हास्यास्पद स्थिति में देखते हैं। इसलिए जो जैसे मौसम बदलता है, प्रकृति बदलती है, समाज की सोच बदलती है, लेकिन मूल्य उसी रूप में विद्यमान रहते हैं। ये अलग बात है कि उन मूल्यों की हम व्याख्या किस तरह से करते हैं। समाज सापेक्ष, युग सापेक्ष, धर्म सापेक्ष बनाकर हम उनको देखते चलते हैं। इसलिए मित्रों, कभी-कभी कुछ सामर्थ्य से बाहर, अपेक्षा से बाहर होते हुए जब समाज में दिखाई देता है, कभी-कभी अपात्रों के हाथ में कोई व्यवस्था दिखाई देती है, कोई कृत्य या कार्य दिखाई देता है, तो उसको देखकर भी कवि कहता है कि भाई ये जो समय है, ये जो स्थिति है, इसके इसके साथ खड़े रहकर इसको देखने के अलावा और विकल्प क्या है। तो बहुत सुंदर दृष्टि से रहीम ने यह बात कही, देख बदलती ऋतु यहाँ, कोयल है गई मौन, दादुर अब वक्ता भये, हम ही पूछे कौन। वर्षा ऋतु जब आती है तो बारिश में हमने देखा कि खूब सारे मेंढक बोलने लगते हैं, टर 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 करने लगते हैं। तो बरसात के आगमन पर चारों तरफ जब जलाधिक्य हो जाता है तो जो दादुर है, जो मेंढक हैं, वो खूब बहुत बड़ी आवाज़ में, सामूहिक आवाज़ में अपनी टर टर करने लगते हैं। तो कोयल जिसको सब सुनना चाहते हैं, लेकिन मेंढकों की आवाज़ में उस कोयल की आवाज़ दबकर रह जाती है। इसलिए कोयल मनी मन महसूस कर यह सोचती है कि दादुर अब वक्ता भय हम ही पूछे कौन, कि अब जब बहुत सारे असंख्य मेंढक ही बोल रहे हैं तो फिर कोयल को कौन सुनेगा। इसलिए ये जो एक नैतिक शिक्षा है इसके माध्यम से कि हमें समय को, स्थिति को, उसकी महत्ता को समझना चाहिए, पहचानना चाहिए और कभी-कभी हमें ऐसी स्थितियों के सामने चुप रहना बेहतर लगता है, समझौता करना बेहतर लगता है। ऐसे में जो राजनीति का संदर्भ है, समाज और शिक्षा का संदर्भ है, व्यवस्था के अनेक संदर्भों को केंद्र में रखकर हम इन पंक्तियों की सार्थकता को समझ भी सकते हैं, जान भी सकते हैं। इसीलिए कभी-कभी धैर्य के लिए, कभी-कभी गांधीर्य के लिए, कभी-कभी मनःस्थिति को, मनोबल को बनाए रखने के लिए कवि हमें शिक्षा देता है, नैतिक मूल्य देता है कि विपरीत परिस्थिति में, प्रतिकूल परिस्थिति में भी हमें धैर्य नहीं छोड़ना चाहिए और इंतजार करनी चाहिए, क्योंकि अनुकूल समय भी निश्चित आएगा। हमेशा कोई समय न तो प्रतिकूल रहता है, न कोई समय हमेशा अनुकूल रहता है। ये अनुकूलता और प्रतिकूलता जीवन का एक हिस्सा है। इसलिए रहीम ने फिर से एक अलग संदर्भ में ये बात कही कि रहीमन चुप है बैठिए देख दिनन को फेर, रहीमन चुप है बैठिए देख दिनन को फेर, जब नीके दिन आएंगे बनत न लगी हैं देर। बेहतर है कि ये जो समय का बदलाव है, दिनों का फेर है, कल अच्छे दिन थे, आज अच्छे दिन नहीं है, तो चुप होकर इस स्थिति को, इस परिस्थिति को, इसको सहन करो, इसका सामना करो। जब नीके दिन आएंगे, जब अच्छे दिन आएंगे, फिर से आएंगे, तो फिर सारे काम बनते हुए देर नहीं लगेगी। इसलिए हताशा नहीं होनी चाहिए, निराशा नहीं होनी चाहिए। हमें अच्छे बुरे समय में अपने को समभाव में रखने का यत्न करना चाहिए, क्योंकि न तो कोई हमेशा सुखी रहा है, न कोई हमेशा दुखी रहा है। सुख और दुख ये इस जीवन धारा के, जीवन धारा रूपी नदी के दो किनारे हैं, दो तट हैं। कभी धारा इधर टकराती है, कभी धारा इधर टकराती है, और ये सभी के साथ होता है। इसलिए ये एक नैतिक बल है, एक संबल है, एक विश्वास है जो कवि देता है कि देखिए अच्छे दिन भी आएंगे और जब अच्छे दिन आएंगे तो उनकी, वो हमारे समस्त कार्यों का संपन्न होना सुनिश्चित हो जाएगा। इस तरह हम देखते हैं कि कवियों ने, रचनाकारों ने अवसर को परखने पहचानने की पर भी की भी शिक्षा दी। यह भी मूल्य दिया कि देखो सबके जीवन में अच्छे अवसर आते हैं, उन अवसरों को गंवाना नहीं चाहिए, एक बात। और दूसरी बात यह कि अवसर की पहचान या परख यह बहुत महत्वपूर्ण है। यदि हमने समय रहते, जैसे हम मुहावरे में कहते हैं कि देखो मौका मारो चौका, अगर अवसर है तो उसका उपयोग कीजिए। तो एक तो नैतिक मूल्य यह है, और दूसरा ये कि अवसर के अनुसार आचरण वह हमेशा करना चाहिए। हर बार उपदेश दिया जाए और ग्राहक उसे ले ही ले, ऐसा जरूरी नहीं है। तो कब उसे समझाना है, कब उसे उपदेश देना है, और कभी-कभी कुछ ऐसा आचरण भी हम कर लें, करते हैं जो होता तो नहीं उचित, लेकिन उसको भी एंजॉय करता है, उसको भी समाज आनंद लेता है उसका। तो यह बात भी बहुत अच्छे ढंग से कही गई, नीकी पे फीकी लगे बिन अवसर की बात। बात तो अच्छी है लेकिन वो भी बुरी लगती है यदि अवसर देखकर ना कही जाए। इसलिए अच्छी बात भी अवसरानुकूल ही कहनी चाहिए, बिना अवसर के नहीं कहनी चाहिए। नीकी पे फीकी लगे बिन अवसर की बात, जैसे वर्णत वीर में रस सिंगार न सुहात। जैसे कोई कवि वीर रस का वर्णन कर रहा हो और अचानक बीच में श्रृंगार रस का छंद डाल दे तो रस भंग हो जाएगा, वह वीर रस का जो ओज का, उत्साह का, उमंग का भाव है वो खंडित हो जाएगा। इसलिए जहां जैसी स्थिति हो, जहां जैसा अवसर हो, उसके अनुकूल व्यवहार और आचरण कृत्य यह करना चाहिए। और इसके ठीक विपरीत दूसरी शिक्षा भी देता है, दूसरा मूल्य भी स्थापित करता है कि कभी-कभी हास्य में, चुहुल में, मनोरंजन के लिए हम इस तरह की बात भी कर सकते हैं जिसको सब लोग, जिसका सब लोग आनंद लें। तो क्या कहता है, फीकी पे नीकी लगे। बात भले ही बुरी हो लेकिन कभी-कभी वह भी अच्छी लगती है, उसको भी, उसका भी लोग आनंद लेते हैं। कहिए सोच विचार, बस करना क्या है कि सोच कर विचार कर, किससे कहनी है, कब कहनी है, किस रूप में कहनी है बात, यह भी महत्वपूर्ण है। तो फीकी है लेकिन वह भी अच्छी है। कहिए सोच विचार, सबको मन हर्षित करे जो विवाह में गारी। जैसे विवाह के अवसर पर दी गई गालियां कुछ भारतीय समुदाय में, बहुत से राज्यों में अभी भी उस, उस प्रकार की प्रथाएं परंपराएं हैं, उस रस्में हैं जहां पर विवाह के अवसर पर दूल्हे को गाली वाली दी जाती है, वो केवल मनोरंजन के लिए, वो केवल चोहल के लिए, तो उसको भी लोग एंजॉय करते हैं, जितने लोग उपस्थित होते हैं सब उसका आनंद लेते हैं। हालांकि गाली देना बुरी बात है, चोरी करना बुरी बात है, लेकिन विवाह के अवसर पर जूते चुराने की एक परंपरा है तो उसको भी सब लोग आनंद उसका लेते हैं। तो कहा गया कि समय को, अवसर को पहचानना यह भी जीवन में आना चाहिए, यह मूल्य है, क्योंकि अवसर के अनुसार आचरण और अवसर के अनुसार भाषिक प्रयोग या कथन, यह व्यक्ति की एक अलग छवि को इंगित करता है। इसीलिए कवि कहता है, गुनी तऊ अवसर बिना आदर करे न कोई। भले ही कितना ही गुणवान क्यों ना हो कोई, लेकिन अगर उसका सम्मान होगा तो गुण से कब होगा? जब जरूरत होगी। गुणी का सम्मान भी अवसर के अनुसार ही होता है। कितना ही महत्वपूर्ण व्यक्ति क्यों ना हो, होगा, लेकिन हमें उसकी जरूरत पड़ रही है तो हमें उसके गुणों की पहचान करनी होती है, उसके पास जाना भी होता है। तो गुणी तऊ अवसर बिना आदर करे ना कोई, हियते हार उतारी में शयन समय सब कोई। हृदय में बहुत कीमती हार गले में पहना हुआ है, लाखों का, करोड़ों का, लेकिन उस हार को पहनकर कोई सो नहीं, सोता नहीं है। सोते समय सब उसे उतार देते हैं, भले ही कीमती हो, भले ही गुणवान हो, लेकिन जब उसकी जरूरत है तब उसको स्वीकार कर लेते हैं, ग्रहण कर लेते हैं। जब उसकी जरूरत नहीं होती तब उसे उतार कर भी रख देते हैं। तो गुणवान की कदर जो है, सम्मान जो है, वह भी अवसर और समय के अनुसार ही होता है। इस प्रकार सत्संगति को भी हमारे यहाँ मूल्यों से जोड़कर देखा गया। कबीर ने, रहीम ने, बिहारी ने, ऐसे बहुत सारे हमें गिरधर कविराय ने या दीनदयाल गिरी ने, ऐसे बहुत से कवि हैं। तुलसी ने समय समय पर बहुत सद्भाव की बात कही। तो सदसंगति, जे रहीम उत्तम प्रकृति काकरी सकत कुसंग। रहीम कहते हैं कि यदि मनुष्य उत्तम प्रकृति का है, अगर प्रकृति उत्तम है तो कुसंग भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जे रहीम उत्तम प्रकृति काकरी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापे नहीं लिपटे रहत भुजंग। ठीक वैसे ही जैसे चंदन के पेड़ पर न जाने कितने सांप लिपटे रहते हैं, लेकिन चंदन अपनी सुगंध को छोड़ता नहीं है, सर्प के विष को ग्रहण नहीं करता, भले ही कितने सांप लिपटे रहे, लेकिन चंदन अपनी प्रकृति से उसी तरह कटिबद्ध रहता है, निबद्ध रहता है, जैसा उसका स्वभाव है। तो उत्तम प्रकृति के व्यक्ति को बुरी संगति भी उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकती, उसका कुछ अहित नहीं कर सकती, बशर्ते कि वह प्रकृति वास्तव में उत्तम हो। तो यह भी कहा कि सदसंगति यह और कुसंगति, कुसंगति का दुष्प्रभाव भी पड़ता है। हमारे यहाँ मूल्यों की दृष्टि से कहा गया कि काजल की कोठरी में जाओगे तो काला रंग जरूर लगेगा, उससे बचकर रहना चाहिए। यह उसके साथ एक नैतिकता जुड़ी हुई है। तो रहीम ने या दूसरे कवियों ने इस तरह के अनेक दोहों के माध्यम से, साहित्य के माध्यम से बात कही। जैसे सुजन कुसंगति संगते सज्जनता न तजंत। जो अच्छे लोग हैं, सुजन माने अच्छे लोग, सज्जन लोग, वो कुसंगति, बुरी संगति में भी पड़ जाएं, उनके साथ भी रहें या बुरे लोग भी उनके साथ रहें अच्छे लोगों के, तो सज्जन लोग अपनी प्रकृति को, अपने स्वभाव को तज नहीं देते, छोड़ नहीं देते। सज्जनता यही है कि कोई कैसा भी आपके साथ हो, लेकिन आप अपनी सज्जनता को न तजें। ज्यों भुजंग गण संगतौ चंदन विष न धरंत, उसी बात को एक दूसरे तरीके से कहा गया कि जैसे न जाने कितने सर्प होते हैं, लेकिन वह भुजंग का सर्प जो है उसको ग्रहण चंदन नहीं करता। जैसे वृंद ने कहा कि कुलटा भूषित देख के कुलजा तजे नशील, जो कुलजा होती है, कुलवधु होती है, वो अपना शील किसी कुलटा को देखकर त्यागती नहीं है, वो अपनी सज्जनता को, अपनी प्रकृति को, अपने चारित्रिक वैशिष्ट्य को बनाए रखती है। तो हमें नैतिक शिक्षा, मूल्य शिक्षा यह बताती है कि हमें अपनी प्रकृति को श्रेष्ठ बनाए रखना है, भले ही परिवेश, परिस्थितियां या संगति कैसी भी हो जाए, लेकिन हम अपने आचरण और व्यवहार को यथावत बनाए रखें। लघुता और प्रभुता, इसका भी बोध भी समाज में बहुत होता है। हम देखते हैं कि दूसरे को छोटा समझना, अपने को बड़ा समझना, अहंकार, दंभ, इसका प्रतिष्ठा का, पद का, पैसे का या अन्य संबंधों का, ये ये जो दंभ है, इसको देखकर भी कवियों ने बहुत सुंदर तरीके से मूल्यों की और नैतिकता की शिक्षा दी है। रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए टार, रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डार, जहां काम आवे सुई कहा करे तलवार। बड़े, किसी बड़े व्यक्ति के साथ अगर आप आ गए, उसकी संगति हो गई, तो जो छोटे व्यक्ति जो जिनको आप छोटा मान रहे हैं, उनको त्यागिए मत, उनसे अपना रिश्ता समाप्त मत कीजिए, क्योंकि कुछ पता नहीं है समय का और स्थिति का कि कौन से व्यक्ति की कहाँ आवश्यकता पड़ जाए। इसलिए रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डार, छोटी चीज को, छोटे व्यक्ति को भुला मत दीजिए। जहां काम आवे सुई कहा करे तलवार, जहां जरूरत इस सुई की होगी वहां तलवार क्या करेगी। इसलिए तलवार हाथ में आने पर सुई को फेंक मत दीजिए, बड़े के संगति होने पर छोटे को भुला मत दीजिए, क्योंकि छोटे की जरूरत भी आपको पड़ेगी। इसलिए यह जो भेद है लघुता और प्रभुता का, इसको भी विवेक के साथ ही ग्रहण करना चाहिए।
रहे समीप बड़ेन के, हो तो बड़ो हित होए। अब दूसरे तरीके से अपनी बात को कभी कहता है कहता है कि अगर बड़प्पन वाले, जैसे ये भी कहा बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। तो बड़प्पन क्या है? बड़प्पन वो है भले ही ऊंचाई ज्यादा ना हो, लेकिन आचरण में, जिसको हम कहते हैं कंडक्ट में, व्यवहार में, सद्भाव में बड़प्पन वहां होता है। छोटे बच्चे में भी बड़प्पन हो सकता है और बड़े व्यक्ति में भी छोटापन हो सकता है। तो इसलिए बड़प्पन हमारे आचरण की विशेषता है। तो कहता है रहे समीप बड़े इनके, यथासंभव कोशिश करनी चाहिए कि जो आचरण में, जो व्यवहार में, जो सद्भाव में बड़े हैं, हमें उनकी संगति में रहना चाहिए, क्योंकि उनसे हमें बहुत कुछ सीखने को, अर्जित करने को, ज्ञान प्राप्त करने को मिलता है। तो रहे समीप बड़े इनके, हो तो बड़ो हित मेल। ऐसे लोगों के साथ रहने से बहुत अत्यधिक हित होता है, उनके साथ मेल मिलाप रखने से अत्यधिक लाभ भी होता है। जो बड़े हैं, बड़े मतलब व्यवहार से बड़े, आचरण से बड़े, ज्ञान से बड़े, शिक्षा से बड़े हैं, उनके साथ रहने से हमें लाभ होता है। कैसे? सब ही जानत बढ़त हैं वृक्ष बराबर बेल। सब जानते हैं कि पेड़ के साथ जो बेल बढ़ती है वो पेड़ की ऊंचाइयों तक बढ़ती चली जाती है, और जो छोटे पौधों पर बेल बढ़ती है वो वहीं तक सीमित रह जाती है। तो यदि आगे बढ़ना है तो बड़ों की संगति के साथ आगे बढ़ने के अवसर रहते हैं, उनकी परख हमें करनी चाहिए। उद्यम को लेकर, परिश्रम को लेकर, यह भी हमारे नैतिक मूल्यों में इसकी चर्चा की गई है। हमें मेहनत करनी चाहिए, संघर्ष करना चाहिए, क्योंकि बिना परिश्रम के जीवन में लाभ नहीं मिलता। विद्याधन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन। कहते हैं कि बताइए संसार में कोई एक व्यक्ति बताओ जिसने विद्याधन बिना उद्यम के प्राप्त किया हो, बिना परिश्रम के बाकी सब कुछ मिल सकता है लेकिन विद्या नहीं मिल सकती। विद्या के तो जो दस लक्षण बताए गए उसमें तो साधना है पूरी, उसके लिए न जाने कितना तप करना पड़ता है, कितने त्याग करने पड़ते हैं, कितना श्रम करना पड़ता है, तब जाकर विद्या प्राप्त होती है। तो विद्याधन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन। बताइए कौन है दुनिया में जिसने बिना मेहनत के विद्या प्राप्त कर ली हो। और बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन। ठीक ऐसे ही जैसे पंखा हाथ में लेकर बैठ जाएं और हिलाए ना, तो बिना हिलाए हवा नहीं मिलेगी। अगर हवा चाहिए तो हिलाना तो पड़ेगा। बिना डुलाए न मिले ज्यों पंखा की पौन, पौन माने पवन, तो हवा चाहिए तो हिलाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। भोजन सामने आ जाए लेकिन खाने के लिए हाथ पैर तो हिलाने पड़ेंगे, तोड़ना पड़ेगा, मुख के पास ले जाना पड़ेगा, जबड़ा चलाना पड़ेगा, दांतों से चबाना पड़ेगा, तब जाकर भोजन का आनंद प्राप्त होगा। तो यह भी कहा गया। और उद्यम कबहू न छोड़िए, कभी भी जीवन में मेहनत नहीं छोड़नी चाहिए। कितनी विपरीत स्थिति आ जाए, निराशा आ जाए, हताशा आ जाए, विफलता भी आ जाए, फिर भी मेहनत नहीं छोड़नी चाहिए। उद्यम कबहु न छाणिए पर आशा के मोद, और पर निर्भरता नहीं होनी चाहिए। दूसरे की उम्मीद पर, दूसरे की आशा पर, दूसरे के आश्वासन पर हमें अपनी मेहनत नहीं छोड़नी चाहिए। हमें अपना काम करते रहना चाहिए। गागर कैसे फोरिए उनियो देख पयोद। अगर आज मान लीजिए पयोधर जो है वो बहुत उफन कर पूरे उन्माद के साथ उमड़ा हुआ है, भरा हुआ है, तालाब में, नदी में, समुद्र में खूब पानी है आज, तो क्या उस अपार जल राशि को देखकर हम अपनी गागर को तोड़ दें कि अब गागर की जरूरत ही नहीं पड़ेगी? नहीं, आज ये स्थिति है, कल क्या होगा नहीं पता। इसलिए हमें अपने उद्यम को, अपने प्रयत्न को, अपने प्रयास को कभी भी कम नहीं करना चाहिए और समय जैसा चलेगा उसका सामना करना चाहिए। शिक्षा के वचन भी कभी-कभी पीड़ा देते हैं। बुरे लगत सिख के वचन हिये विचारो आप, करुबे भेषज बिन पिए मिटे न तन को ताप। यह बात बहुत ही सुंदर मूल्यों के की प्रतिष्ठा करती है कि जो उपदेश के वचन हैं वो किसी को अच्छे नहीं लगते, पर उपदेश कुशल बहुतेरे, यह बात तुलसी ने भी और अन्य संतों ने भी कही। लेकिन शिक्षा के वचन सामान्य मानव स्वभाव है कि कोई किसी को समझाने की बात करे, कोई उसे किसी को मार्ग प्रदर्शित करने की बात करे तो सामने वाले को बहुत अच्छा नहीं लगता, वो उसे ऐसा लगता है कि ये उपदेश कोरा उपदेश है। तो बुरे तो जरूर लगते हैं, सीख के वचन, शिक्षा के वचन हमेशा बुरे लगते हैं, इसलिए इस बात को ध्यान में रखो। लेकिन कवि कहता है कि करुवे भेषज बिन पिए मिटे न तन को ताप। यदि शरीर अस्वस्थ है, रोगग्रस्त है और ठीक होना चाहते हो तो कड़वी दवाई पिए बिना कोई स्वास्थ्य लाभ प्राप्त नहीं कर सकता। इसलिए अगर कोई ज्ञान दे रहा है, कोई शिक्षा दे रहा है, कोई मार्ग प्रदर्शित कर रहा है, तो उसे ग्रहण करने के लिए तैयार रहना चाहिए। उससे हमें बहुत असा, बड़ी बेचैनी नहीं होनी चाहिए, हमें उसे सहजता से लेना चाहिए। और एक मूल्य और बहुत महत्वपूर्ण है सामाजिक दृष्टि से कि जो जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं excess of everything is very bad. अति किसी भी चीज की हो वो बुरी है। मित्रता की भी अति वो घातक हो जाती है और शत्रुता की भी अति घातक हो जाती है। इसलिए अति कहीं ना हो, <clears throat> न खान में, न पान में, न आचरण में, न व्यवहार में। <clears throat> तो क्या कहते हैं, अति परिचयते होते है अरुचि अनादर भाई। अत्यधिक गहन परिचय, अत्यधिक घनिष्ठ और आत्मीय परिचय, यह भी अनादर का और माने एक तरह से समस्या का कारण बन जाता है, अरुचि का कारण बनता है। अति परिचय ते होत है अरुचि अनादर भाई, मलयगिरी की भीलनी चंदन देत जराए। मलयगिरी पर्वत पर रहने वाली जो भील जाति की महिला है वो चंदन, क्योंकि मलयगिरी पर तो चंदन खूब होता है और चंदन कितनी कीमती चीज है, लेकिन मलयगिरी पर रहने वाली वो भीलनी क्योंकि चंदन से इतनी घनिष्ठता है कि वह रोज चंदन को ही जलाती है। तो ये जो अति परिचय है, यानी मैत्री भाव में भी हमें एक सीमा तक ही मैत्री भाव तक जाना चाहिए, क्योंकि कोई टेक it guaranteed ना ले ले उसको, कोई ये मान कर न चले कि इसके साथ तो हम कुछ भी कैसा भी कभी भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। न किसी दूसरे से अपेक्षा जैसी करते हैं वैसा आचरण हमारा स्वयं का भी होना चाहिए। इस तरह से बहुत सारे संदर्भों को, जैसे विधि की यानी उस अदृश्य शक्ति की कृपा को लेकर भी कुछ मूल्यों की प्रतिष्ठा की गई। विधि रूठे तूठे कबन को करी सके सहाय। सब कुछ कर लीजिए, लाख यत्न कर लीजिए, लेकिन अगर उस अदृश्य शक्ति की अनुकंपा नहीं है, कृपा नहीं है, वही नाराज हो गया तो फिर कुछ भी कर लीजिए, परिणाम नहीं आएगा। विधि रूठे तूठे कबन, कौन फिर तुष्ट होगा? अगर ईश्वर ही नाराज है तो फिर दुनिया में कोई आपसे खुश नहीं होगा। को करी सके सहाय, फिर कौन मदद करेगा? बन दब भय जल गत नलिन तह हिम देत जराए। यानी जल के अंदर कमल अगर है तो कभी-कभी स्थिति ऐसी आती है कि वह पानी ही अति शीतलता के कारण बर्फ बन जाता है, जम जाता है तालाब, और वह बर्फ उसी कमल को जला भी देती है, नष्ट भी कर देती है। तो इसका मतलब है जो विधि ही प्रतिकूल, अगर विधाता ही प्रतिकूल है तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता। जिस दीपक को कहता है विधि के बिरचे सुजन हूं दुर्जन सम है जात, विधाता ने जिनको सज्जन बनाया है आपके लिए, वही समय विपरीत होने पर दुर्जन बन जाते हैं। कैसे? जैसे दीपक को जिस कपड़े से हम हवा से बचाते हैं, जिस आंचल से हम दिए को बचाते हैं, वही आंचल दिए को बुझाने का काम भी कर देता है। उससे जब काम निकल जाता है तो उसी आंचल से उसे बुझा भी देते हैं। तो यह समय समय की बात है कि कभी जो सज्जन होते हैं समय विपरीत होने पर वही दुर्जन भी बन जाते हैं। तो इसलिए हमें धैर्य नहीं छोड़ना चाहिए, साहस नहीं छोड़ना चाहिए, संघर्ष नहीं छोड़ना चाहिए और इन मूल्यों को आत्मसात करके जीवन यापन करने का एक मार्ग प्रशस्त करना चाहिए। तो यह मित्रों मूल्यों का और साहित्य का जो रिश्ता है उसको ध्यान में रखकर आज हमने चर्चा की। इस चर्चा को यहीं आज विराम देते हैं। अगली बार फिर हम आपके सामने उपस्थित होंगे। धन्यवाद, नमस्कार।
और इस साथ हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. P. C. Tandon का। मित्रों, आपके कोई भी सुझाव हो, प्रश्न हो या प्रतिक्रियाएं हो, हमारे साथ साझा करें। हमारी मेल आईडी है info dot C C at the rate N I C dot in. आप सभी से फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। नमस्कार सर।
नमस्कार।